हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मैंने अपने टेरेस गार्डन से कुछ एलोवेरा की, ये देखिए ये कुछ ब्रांचेज ये एलोवेरा की मैंने कुछ पत्तियाँ ली हैं और ये देखिए कितनी बड़ी बड़ी पत्तियाँ हैं ये। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि एलोवेरा का जेल किस तरह से बनता है। ये पत्तियाँ लें और इसको काट के थोड़ी देर मैंने रखा है तो इसमें से एक पीले कलर का एक जेल निकलता है, पीला पीला सा होता है वो। तो उसको कुछ देर तक काटने के बाद ऐसे ही छोड़ देना है तक, या कुछ सेकंड के लिए भी, 25-30 सेकंड में भी वो जेल पूरा आउट हो जाता है इससे निकल कर। तो लगभग एक मिनट के बाद में फिर उनको अच्छी तरह से मैंने पानी में वॉश कर लिया। देखिए पानी है ये, इसको वॉश कर लिया है और इसको वॉश करने के बाद में अब मैं आपको अगला प्रोसेस बताऊंगा। देखिए दोस्तों अगला इसका नेक्स्ट प्रोसेस किस तरह से है। आप इस तरह से इसकी ये वाली जो है पत्ती लें और इस तरह से इसको साइड से काट दें। मैं चाकू की मदद से काट रहा हूँ इसको। आप इसके लिए ब्लेड या कोई भी शार्प चीज़ जो साफ़ हो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सफाई का विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। हाथ को पहले अच्छी तरह से धोया था मैंने, आप भी अपने हाथों को साबुन से या किसी भी अच्छे हैंड वॉश से सही से साफ करके और चाकू को तब ये काम करेंगे। देखिए इस तरह से काट लिया। अब इसको एक तर, एक तरफ से ये निकालने के बाद में इसको फिर आप चम्मच की सहायता से इस तरह से ये जो अंदर इसके जेल है इसको आप कलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। मैं इसको एक बड़ी थाली है इसमें कर रहा हूँ, बड़ी।